ये सम्राट Prithviraj Chauhan अमर रहे हैं, ये मैं बड़ा कंफ्यूज हूँ डॉक्टर साहब।
हम्म जी।
नोनिया समाज का दावा है कि Prithviraj Chauhan हमारे हैं।
जी जी।
एक दिल्ली में अलग झगड़ा चल रहा है, गुर्जर समाज कह रहा है Prithviraj Chauhan हमारे हैं, राजपूत समाज कह रहा है हमारे हैं।
जी जी, हम्म
क्या है ये?
देखिए, Prithviraj Chauhan हमारे लिए बस इतने ही हैं कि जैसे मेरी जाति, मेरा समाज जो है ये पॉलिटिकली न तो ऑर्गेनाइज था, न पॉलिटिकल एक्टिविटियों में भाग लेता था, रोटी की जंग में शामिल था, राजनीति की बात नहीं करता था।
हाँ जी, हम्म
Prithviraj Chauhan की बात हम इसलिए रखते हैं कि तुम अपने इतिहास को देखो और तुम सिर्फ रोजी रोटी के लिए नहीं, तुम्हारा राज भी था, राज के लिए भी लड़ो, संघर्ष करो और सियासत में पार्टिसिपेट करो, राजनीति में पार्टिसिपेट करो।
हम्म
और देश Prithviraj Chauhan जी नोनिया ही थे, बैकवर्ड हमारी कम्युनिटी के लोग या हमारे अपने पूरे वर्ग के लोग कहीं ना कहीं Prithviraj Chauhan को अपना आइकन मानते हैं।
राज भी था, मतलब जब Prithviraj Chauhan शासक थे। अच्छा, तो वो भी नोनिया थे। अच्छा,
और ये चीज़ इसलिए भी प्रमाणित होती है कि हमारे बिरादरी का जो मुख्य पेशा था वो नमक बनाना था, बारूद बनाना था। और Prithviraj Chauhan का जो उत्पत्ति केंद्र है वहाँ का नमक पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध था। और कहीं ना कहीं हम लोगों का जो विस्थापन हुआ तो हमारे पूर्वज बताते हैं कि हम लोग राजस्थान से मैनपुरी आए और मैनपुरी से अन्य जगहों पे विस्थापन हुआ, इधर पूर्वांचल में आए।
फिर पूर्वांचल में आके सेटल हो गए।
तो Prithviraj Chauhan को अपने वंशज के रूप में लोग मानते हैं।
अच्छा, ये कुछ और तस्वीरें लगी हैं। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया को तो मैं जानता हूँ, पढ़ता भी हूँ, कर्पूरी ठाकुर जी को भी जानता हूँ। ये यहाँ पे तीन तस्वीरें ऐसी, फूलन देवी को भी जानता हूँ, सांसद रही हैं फूलन देवी जी, भारत माता को तो सब जानते हैं। तीन तस्वीरें हैं जिनके बारे में मेरी जानकारी नहीं है।
जी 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 जी
मैं डॉक्टर साहब राजनीति का स्टूडेंट हूँ, है ना, तो मेरी उत्सुकता रहती है, तो मुझे इन तीनों के बारे में आप अगर बताएं।
जी
मुकुटधारी प्रसाद चौहान, शहीद बुद्धू नोनिया और बाबा लखी शाह बंजारा, एक एक करके अगर आप बता सकते
बंजारा। मैं आपको बुद्धू नुनिया जी से शुरू करता हूँ।
जी। शहीद
शहीद बुद्धू नुनिया जी महात्मा गांधी से भी पहले सत्याग्रह अंग्रेजों के खिलाफ चलाने वाले बुद्धू नुनिया रहे हैं।
जी, अच्छा,
महात्मा गांधी विदेश से गुजरात आते हैं और गुजरात से बिहार ही क्यों जाते हैं?
हम्म
मेरे समाज का मुख्य पेशा नमक बनाना था और अंग्रेजों ने जब नमक बनाने पर बैंड लगा दिया कि आप नमक नहीं बना सकते, हमारी कंपनी बनाएगी, तो पूरे बिहार की हमारी नोनिया कम्युनिटी बेरोजगार हो गई।
जी। जी। जी, हम्म
और सबसे पहले इस कानून के खिलाफ बेगूसराय के रहने वाले बुद्धू नोनिया ने अंग्रेजों के खिलाफ नमक सत्याग्रह चलाया कि मैं नमक बनाऊंगा और अंग्रेज इसे कैसे रोकते हैं।
हम्म। जी।
और हमारी कम्युनिटी के लोग बुद्धू नुनिया जी के नेतृत्व में खड़े हुए और नमक बनाया। और जब ये उन्नीस सौ इकतीस की बात है,
ये कब की बात है, किस साल की? उन्नीस सौ इकतीस की बात है।
नमक बनाया और जब अंग्रेजी सैनिक पहुंचते हैं तब भी बुद्धू नुनिया जी ने नमक बनाना का जो काम चल रहा था उसको नहीं छोड़ा।
तो ये गांधी जी के ही नमक सत्याग्रह का एक्सटेंशन था क्या?
और
क्योंकि तब तक तो नमक सत्याग्रह हो चुका था।
ये उन्नीस सौ इकतीस से पहले हो गया था, तो ये इससे उससे पहले ये रहे होंगे, उससे पहले, हाँ मुझे कंफ्यूज है, लेकिन ये बुद्धू नुनिया महात्मा गांधी से पहले नमक सत्याग्रह चलाए थे और बुद्धू नुनिया इंकलाब बोलते रहे और अंग्रेजों ने जिंदा उनको खोलते हुए कड़ाहे में फेंक दिया था और उनकी शहादत हो गई थी।
जी। अच्छा, हाँ, इसीलिए मैंने कहा कंफ्यूजन हो। अच्छा, अरे बाप,
और इसको लेकर के पूरे प्रदेश के हमारे नुनिया समाज में एक इंकलाब पैदा हो गया था बिहार में।
बिहार में।
तो महात्मा गांधी के जो साथी थे वे लोग बोले कि आप हमारे यहाँ चलिए, नुनिया पूरा बेरोजगार है और बुद्धू नुनिया की शहादत ने नुनियों में एक बड़ा इंकलाब पैदा किया अंग्रेजों के खिलाफ और उनका व्यवसाय इस समय बंद है, आप चलेंगे तो हम चंपारण में और बिहार में नुनियों की बड़ी आबादी है, आपके साथ खड़े हो जाएंगे। महात्मा गांधी चंपारण आते हैं और जो लोग जब ये नमक सत्य सत्याग्रह की बात जब गोलबंदी खड़ा करते हैं तो जो लोग उनको लेकर के आए थे, जब महात्मा गांधी पर वहाँ के डी एम ने ये कहा कि भाई आप यहाँ के नहीं रहने वाले हो और यहाँ आकर के आप अंग्रेजों के खिलाफ लामबंद एक गुट खड़ा कर रहे हो, एक प्रेशर गुट खड़ा कर रहे हो, ये हम नहीं चलने देंगे।
जी।
और उन्होंने उनके जिला बदर का जब नोटिस जारी किया तो मुटुकधारी प्रसाद चौहान ने, भितिहरवा एक ग्राम है चंपारण में, पश्चिमी चंपारण में, उन्होंने महात्मा गांधी को ढाई एकड़ अपनी ज़मीन रजिस्ट्री की और महात्मा गांधी को कहा कि आप मेरी ज़मीन में रहिए, कौन कलेक्टर कह रहा है कि आपका यहाँ कुछ नहीं है।
जी। अच्छा, वो जो चंपारण सत्याग्रह के लिए आए थे निलहे, उसके खिलाफ
और वहीं से फिर भितिहरवा गांव में रह करके मुटुकधारी प्रसाद चौहान जी के यहाँ उनके उन्होंने मुटुकधारी प्रसाद चौहान जी ने इनका आश्रम बनवाया, जो भितिहरवा आश्रम के नाम पर आज भी पुरातत्व विभाग ने वहाँ बना रखा है। एक तरफ मुकुटधारी प्रसाद चौहान की मूर्ति है, दूसरी तरफ महात्मा गांधी की है। वहीं से महात्मा गांधी चंपारण सत्याग्रह की शुरुआत किए और उनका साथ चंपारण के नुनिया समाज ने दिया और महात्मा गांधी के भी प्रथम आंदोलन का सूत्रपात नुनिया समाज ने ही मिलकर के किया।
चंपारण सत्याग्रह, क्या बात है। चंपारण सत्याग्रह के बारे में आप लोगों को जानना चाहिए। वो कहा जाता है कि मोहनदास करमचंद गांधी का भारतीय राजनीति में बपतिस्मा था। राजकुमार जी के निवेदन पर वो वहाँ गए। निलहे थे, नील की पहले खेती हुआ करती थी और उसमें बंधुआ मजदूरी, और पूरा विस्तार से प्रसंग है और इस पर कई किताबें भी उपलब्ध हैं। और ये आज आपने मुझे एक नई जानकारी बताई, शहीद बुद्धू नोनिया और मुकुटधारी प्रसाद चौहान।
नीलहा आंदोलन, नुनिया विद्रोह, उसी में
जी जी। ये बाबा लक्खी शाह बंजारा के बारे में बताएं।
बाबा लखी शाह बंजारा का काम था ट्रांसपोर्ट का।
अच्छा।
आप अगर मिडिल हिस्ट्री में जाइए तो बंजारा समाज जब कोई भी राजा युद्ध के लिए जाता था तो उसके खाने पीने और जो भी सामानें थी उसके ट्रांसपोर्टेशन का काम बंजारा समाज के पास था।
जी।
तो लखी साहब बंजारा से और मेरे समाज का लगाव इस रूप में कि मेरा समाज नमक बनाता था और उस नमक को ट्रांसपोर्ट करने का काम बंजारा समाज करता था।
जी। अच्छा,
तो इस इनसे हमारे व्यवसायिक संबंध रहे हैं और कहीं न कहीं बंजारा समाज के लोग भी बड़ी आबादी में चौहान टाइटल भी लिखते हैं और एक व्यवसायिक संबंध है। और ये लखी साहब बंजारा बंजारा समाज के एक महापुरुष है
इसलिए आपने तो आपने गौर किया होगा, अगर आपकी साहित्य में दिलचस्पी है तो नमक के लिए नून शब्द का इस्तेमाल होता है, तो उसी से ये नून से नोनिया बना।
जी। नोनिया बना हुआ है और नोनिया मतलब नमक के ही जो पर्यायवाची हैं उसी पर्यायवाची के आधार पर हम लोगों की जातियों के नाम भी विभिन्न जगहों पे हैं।
अच्छा,
जैसे अभी आप चले जाइए इधर मुरादाबाद मंडल में चले जाइए, मुरादाबाद चले जाइए, अमरोहा चले जाइए, बिजनौर चले जाइए, संभल प्रभाग में चले जाइए, तो हमारे लोगों को खागी के नाम से जाति प्रमाण पत्र मिलता है।
खागी।
खागी, जिनको खड़गबंसी चौहान भी बोलते हैं।
जी।
तो खाड़ का मतलब भी नमक ही होता है।
हम्म।
अभी आप साउथ इंडिया में चले जाइए तो साउथ इंडिया की भाषा में ऊपर का मतलब नमक होता है, तो हमारी टाइटल ऊपर है वहाँ पर। कहीं लोग लोनारी लिखते हैं, कहीं सुरगर लिखते हैं, कहीं नुनगर लिखते हैं। जैसे पंजाब में चले जाइए तो हमारी बिरादरी की अच्छी आबादी है, लेकिन यस्सी में आती है, नूनगर के नाम से जानी जाती है। तो ऐसे ही जहाँ नमक के पर्यायवाची के रूप में ही जगह जगह इसके जातीय टाइटल हैं।